हाई फ्रेंड्स मेरे कीचन में आपका स्वाकत है आज मैं एहमदाबाद के मालेक चोप की कुक्रा सेंड्वीच की रेशिपी शेर करने वाली हूँ जिसे बनाना बहुत इजी और सिंपल है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है तो आए बनाना शुरू करें कुक्रा सेंड्वीच बनाने के लिए मैंने यह पेंच बाउल लिया है उसमें बारिक कटा हुआ प्याश लेगे बारिक कटा हुआ कैपसिल कउम पारिक कट क्यूर्स हरी मिर्च और एक छमाचाट मसाला डालेंगे एक चमाच चली फ्लेक्स डालेंगे इन सभी चीजहों को तैयार कर लेंगे यहां पर तीन ब्रेट स्लाइस लिए मैंने तीनों ब्रेट स्लाइस पर अच्छी तरह से हम बटर को स्प्रेट कर लेंगे फिर इसके उपर ग्रीन चटनी लगाएंगे अब हमने जो तैयार किया हुआ स्टफिंग था वो दोनों ब्रेट स्लाइस पर लगा देंगे फिर इसके उपर चीज को ग्रेट कर लेंगे अब एक ब्रेट स्लाइस के उपर दूसरी ब्रेट स्लाइस को रख देंगे और जो चटनी लगाई हुई ब्रेट स्लाइस है उसको उसके उपर रख के कवर कर लेंगे फिर इसके उपर थोड़ा सा बटर लगा देंगे यहाँ पर मैंने सेंड्विच टोस्टर लिया है इसको बटर से ग्रीस कर लिया था अब तयार की हुई सेंड्विच इसमें रख देंगे इसका जो साइड़ वाला पार्ट है वो हम निकाल देंगे अब इसको हम गेस पर रख के स्लो फ्लेम पर दोनों तरब से अच्छी तरह से टोस्ट कर लेंगे अब इसको हम निकाल लेंगे और इस पर थोड़ा सा बटर लगा देंगे और इसे कट कर लेंगे तो तयारे हमारी गुगरा सेंडविच तो आप भी ये रेसिपी एक बार जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी ठैक्स पर वाचिंग